नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जेएसएससी प्रश्न पत्र लीक मामले में नहीं बख्शे जाएंगे दोषी। विधानसभा के बजट सत्र के अंतिम दिन शनिवार को संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि जेएसएससी प्रश्न पत्र लीक मामले में किसी भी दोषी को बख्शा नहीं जाएगा। फिलहाल सरकार की ओर से इस मामले की जांच एसआईटी की ओर से की जा रही है। इस मामले में कई लोगों की गिरफ्तारी हुई है। जांच में फलाफल नहीं मिलता तो आगे की कार्रवाई की जाएगी। श्री आलम आजसू विधायक सुदेश महतो के गैर सरकारी संकल्प पर सरकार का जवाब दे रहे थे। सुदेश महतो की ओर से गैर सरकारी संकल्प रखते हुए लंबोदर महतो ने इस मामले की सीबीआई जांच कराने का आग्रह किया है। कहा है कि सरकार की ओर से गठित एसआईटी पर्याप्त नहीं है। सरकार की ओर से सिर्फ छोटी मछली पर कार्रवाई की जा रही है, बड़ी मछली को बचाया जा रहा है। ब्लैक लिस्टेड कंपनी को परीक्षा आयोजित करने का जिम्मा दिया गया। दूसरे राज्य में इस कंपनी के खिलाफ सीबीआई जांच चल रही है। सरकार के जवाब से संतुष्ट नहीं होने पर स्पीकर ने वोटिंग कराया, जिसमें सुदेश महतो का गैर सरकारी संकल्प अस्वीकृत हुआ। इसी प्रकार अंबा प्रसाद ने सरकार के जवाब से असंतुष्ट होने पर गैर सरकारी संकल्प वापस लेने से मना कर दिया। इसके बाद वोटिंग से इनका गैर सरकारी संकल्प अस्वीकृत हुआ है। लोकसभा चुनाव में बीजेपी के 11 उम्मीदवारों में दो महिलाएं। लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर बीजेपी ने उम्मीदवारों की घोषणा की है। झारखंड की 14 लोकसभा सीटों में से 11 सीटों पर बीजेपी ने अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। इनमें दो महिला कैंडिडेट हैं। बता दें, अन्नपूर्णा देवी व गीता कोड़ा। कोडरमा से अन्नपूर्णा देवी को बीजेपी ने फिर उम्मीदवार बनाया है। वहीं एक बार फिर बीजेपी ने इन पर भरोसा जताया। इसके साथ ही कांग्रेस से हाल ही में बीजेपी में आई गीता कोड़ा को सिंहभूम से टिकट दिया गया है। तीन सीटों पर अभी उम्मीदवारों की घोषणा बाकी है। झारखंड की ग्यारह सीटों पर बीजेपी ने शनिवार को उम्मीदवार की घोषणा कर दी है। ग्यारह उम्मीदवारों में दो महिलाएं हैं। इनमें अन्नपूर्णा देवी व गीता कोड़ा शामिल हैं। बता दें, शेष नौ सीटों पर पुरुष उम्मीदवारों को पार्टी ने उतारा है। रांची से संजय सेठ को फिर टिकट मिला है। वहीं खूंटी से अर्जुन मुंडा को पार्टी ने दोबारा टिकट दिया है। वहीं कोडरमा से अन्नपूर्णा देवी, सिंहभूम से गीता कोड़ा, दुमका से सुनील सोरेन, गोड्डा से निशिकांत दुबे, जमशेदपुर से विद्युत वरण महतो, लोहरदगा से समीर उरांव, पलामू से विष्णु दयाल राम व हजारीबाग लोकसभा सीट से जयंत सिन्हा की जगह मनीष जायसवाल को टिकट मिला है। वहीं राजमहल में बीजेपी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष ताला मरांडी को टिकट दिया गया। बता दें कि झारखंड में लोकसभा की चौदह सीटें हैं। आदिवासियों मूलवासियों के लिए जो भी निर्णय हुए उन्हें राजभवन ने रोका। मुख्यमंत्री चंपई। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने बजट सत्र के समापन भाषण में कहा है कि केंद्र की भाजपा सरकार आदिवासियों की अस्मिता को समाप्त करना चाह रही है। इस कारण कई नीतिगत बदलाव किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा है कि भाजपा को रोकना है। श्री सोरेन ने कहा है कि आदिवासी और मूलवासियों के लिए राज्य की सरकार ने जो भी निर्णय लिए हैं उसको राजभवन ने रोक दिया है। अब आदिवासियों और मूलवासियों को अधिकार दिलाने के लिए हम लोगों को सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाना होगा।
आदिवासी जमीन की खरीद बिक्री की होगी जांच। सीएनटी, एसपीटी और पेशा एक्ट का उल्लंघन कर छोटा नागपुर और संताल परगना में जमीन की खरीद बिक्री और लीज पर लिए जाने के मामले की जांच राज्य सरकार कराएगी। छोटा नागपुर और संताल परगना के आयुक्त को जांच का जिम्मा दिया गया है। शनिवार को सदन के आखिरी दिन लोबिन हेम्ब्रम ने सीएनटी, एसपीटी का उल्लंघन कर इन क्षेत्रों में जमीन की अवैध खरीद बिक्री के खिलाफ गैर सरकारी संकल्प लाया था। भू राजस्व मंत्री रामेश्वर उरांव ने सदन में सरकार की ओर से जवाब देते हुए कहा है कि यह गंभीर मामला है। आदिवासी जमीन की अवैध खरीद बिक्री हुई है। राज्य सरकार इन दोनों प्रमंडल को आयुक्तों से ऐसे नियम विरुद्ध खरीद बिक्री की जांच कराएगी। देवघर डीसी ने बीडीओ के वेतन पर लगाई रोक। मुख्यमंत्री राज्य वृद्धावस्था पेंशन योजना के तहत किए जा रहे कार्यों में लापरवाही बरतने से जुड़े मामले को संज्ञान में लेते हुए डीसी विशाल सागर ने मोहनपुर के बीडीओ संतोष कुमार के वेतन पर रोक लगाने का निर्देश दिया है। ज्ञात हो कि मुख्यमंत्री राज्य वृद्धावस्था पेंशन के निर्धारित आयु वर्ग 50 से 60 वर्ष किए जाने के बजाय आयोजित विशेष शिविर में मोहनपुर प्रखंड में कुल 4016 आवेदन प्राप्त हुए थे। ऐसे में इन आवेदनों में मात्र सात सौ अंठावन आवेदन की अब तक स्वीकृति की गई। इतनी संख्या में ही संबंधित पेंशन पोर्टल में एंट्री भी हुई है। यह कुल आवेदनों का मात्र उन्नीस पॉइंट आठ सात है। अभी तक इस प्रखंड में पेंशन से जुड़े कुल बत्तीस सौ अठारह आवेदन अब तक लंबित है। इतनी बड़ी संख्या में आवेदन लंबित रखना योजना से लाभुकों को वंचित रखने और सरकार की महत्वपूर्ण योजना के प्रति लापरवाही को दिखाते हुए डीसी ने कार्रवाई की है। मुख्यमंत्री गढ़वा को आज देंगे तिरानवे करोड़ की पांच योजनाओं की सौगात। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन रविवार को एक दिवसीय दौरे पर गढ़वा आएंगे और गढ़वा शहर में तिरानवे करोड़ की पांच महत्वपूर्ण योजनाओं का लोकार्पण करेंगे। सर्वप्रथम कल्याणपुर में 60 करोड़ की लागत से बने नए समाहरणालय भवन का उद्घाटन होगा। इसके साथ ही सीएम कल्याणपुर में ही समाहरणालय के ठीक सामने 15 करोड़ की लागत से बने बिरसा मुंडा हेलीपैड पार्क, गोविंद उच्च विद्यालय के मैदान में 7 करोड़ की लागत से बने बहुप्रतीक्षित नीलांबर पीताम्बर बहुउद्देशीय संस्कृति भवन, सोनपुरवा में 4 करोड़ की लागत की नवनिर्मित अंतर्राज्यीय पालिका परिवहन पड़ाव और सदर अस्पताल के सामने राजकीय कन्या मध्य विद्यालय के मैदान में 7 करोड़ की लागत से बने फुटबॉल स्टेडियम का भी उद्घाटन करेंगे। वित्त रहित संस्थानों के दस हजार से ज़्यादा शिक्षक कर्मचारी हड़ताल पर। अनुदान प्रपत्र नहीं भरा पाने को लेकर Jharkhand में वित्त रहित संस्थानों के कर्मी शनिवार को हड़ताल पर रहे। इस दौरान वे स्कूल कॉलेज के मुख्य द्वार पर सचिव स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग का पुतला फूका। जानकारी के मुताबिक राज्य के 1250 वित्त रहित संस्थानों के 10,000 से ज़्यादा शिक्षक कर्मचारी हड़ताल पर थे। इसमें एक सौ पंचानवे स्वीकृत इंटर कॉलेज, 125 स्थापना अनुमति इंटर कॉलेज, लगभग 500 हाई स्कूल एवं लगभग 100 मदरसा विद्यालय तथा 38 संस्कृत विद्यालय शामिल रहे। हड़ताल के कारण राज्य के लगभग 1250 शिक्षण संस्थानों में ताले लटके रहे और शिक्षक कर्मचारी संस्थान के मुख्य द्वार पर प्रदर्शन करते रहे और शिक्षा सचिव का पुतला फूका। हालांकि हाल ही में चल रहे नौवीं परीक्षा को लेकर जो परीक्षा केंद्र बनाए गए थे उसे हड़ताल से मुक्त रखा गया था। हड़ताल के कारण लगभग 3 लाख छात्र छात्राओं का पठन पाठन ठप रहा।
झरिया में युवक की हत्या, तोड़फोड़, सड़क जाम। झरिया थाना क्षेत्र के शमशेर नगर निवासी मोहम्मद अहमद नामक युवक की शनिवार को चाकू से गला रेतकर हत्या कर दी गई। शाम चार बजे झरिया भालगढ़ा तारा बागान में उसका शव मिला। इस घटना से आक्रोश फैल गया है। लोगों ने शव उठाने आए पुलिसकर्मियों का विरोध किया। झरिया व बोरागढ़ पुलिस को शव उठाने नहीं दिया। वे हत्यारों की गिरफ्तारी की मांग कर रहे थे। इस दौरान लोगों ने झरिया इंदिरा चौक के पास सड़क पर टायर जलाकर विरोध जताया। सिंदरी डीएसपी भूपेंद्र राउत भी घटनास्थल पहुँचे और मामले की जानकारी ली है। हेमंत सोरेन ने जेल में पढ़ने के लिए मंगाई किताबें। पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने जेल में पढ़ने के लिए किताबें मंगाई हैं। उनकी पत्नी कल्पना सोरेन यह पुस्तक लेकर रविवार को जाएँगी। हेमंत ने Jharkhand आंदोलन का दस्तावेज, शोषण, संघर्ष और शहादत, भारत का संविधान एक परिचय तथा पुअर इकोनॉमिक्स पुस्तक मंगाई है। इसकी जानकारी कल्पना सोरेन ने सोशल मीडिया के माध्यम से दी है। उन्होंने लिखा है कि हेमंत जी ने पढ़ने के लिए किताबें मांगी है, उन्हें यह किताबें देने जाऊँगी। इससे पहले भी हेमंत जी ने Jharkhand आंदोलन, मुंडारी हो और कुड़ुख भाषा आदि के जुड़े किताबें पढ़ने के लिए मंगाई थी। हेमंत जी को किताबें पढ़ने का हमेशा से शौक रहा है। वह घर में अपनी किताबों को बहुत प्रेम से संजो कर रखते हैं। अन्य किताबें के साथ साथ Jharkhand और Jharkhand आंदोलन से जुड़ी किताबें वह हमेशा विशेष रुचि लेकर पढ़ते रहते हैं। रेलवे में एक मई से हड़ताल, उन्नीस मार्च को दिया जाएगा नोटिस। रेलवे में हड़ताल की तैयारी लगभग पूरी कर ली गई है। पुरानी पेंशन योजना लागू करने की मांग पूरी नहीं होने पर जेएफआर ओपीएस की ओर से 19 मार्च को हड़ताल का नोटिस केंद्र सरकार को दिया जाएगा। एक मई की सुबह से रेल का परिचालन रोक दिया जाएगा और अन्य सभी केंद्रीय और राज्य सरकार के कार्य स्थलों पर कामकाज ठप कर दिया जाएगा। इसके लिए यूनियन की ओर से तैयारी की जा रही है। Jharkhand के दुमका में विदेशी महिला से गैंगरेप। Jharkhand के दुमका में इंसानियत को शर्मसार करने वाली घटना घटी है। Jharkhand घूमने आई एक महिला टूरिस्ट के साथ सात से आठ स्थानीय लड़कों ने न केवल गैंगरेप किया बल्कि उसकी बुरी तरह से पिटाई भी की है। महिला को सामुदायिक अस्पताल सरैयाहाट में भर्ती कराया गया, जहां उसका इलाज चल रहा है। अस्पताल के बाहर भारी संख्या में पुलिसकर्मी तैनात है, जो किसी को भी अंदर नहीं जाने दे रहे। वहीं इस पूरी घटना पर बताया है कि दो लोगों को सड़क किनारे देखा गया, दोनों स्पेनिश इंग्लिश बोल रहे थे, इसलिए अधिकारियों को समझ नहीं आया। उन्होंने अस्पताल ले जाया गया, जहां उन्होंने डॉक्टर को बर्बरता के बारे में बताया है। रामगढ़ में 27 पंचायत सचिवों को डीसी ने किया शोकाज। राज्य सरकार की महत्वाकांक्षी योजना अबुआ आवास के सफल क्रियान्वयन को लेकर शनिवार को उपायुक्त चंदन कुमार ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बैठक की। इस दौरान प्रखंडवार अबुआ आवास योजना के तहत चयनित लोगों को प्रथम किस्त के राशि के भुगतान के तहत हो रहे कार्यों की विस्तार से समीक्षा की।
उपायुक्त ने जिन पंचायतों में अब तक 20 प्रतिशत से कम लाभुकों को प्रथम किस्त के राशि के भुगतान की स्वीकृति दी गई है, उस पर असंतोष ज़ाहिर किया। उन्होंने संबंधित बीडीओ को 27 पंचायत सचिवों से स्पष्टीकरण पूछने का निर्देश दिया है। इसके साथ ही सभी पंचायत सचिवों को उनके उनके क्षेत्र में 50 प्रतिशत लाभुकों को अबुआ आवास योजना के तहत प्रथम किस्त की राशि के भुगतान की स्वीकृति का कार्य शनिवार शाम तक पूर्ण कर लेने का निर्देश दिया है। धन्यवाद।